तो मैं हूँ ट्राईहैकमी के लिनक्स प्रिवेस्क रूम के अंदर। पिछली वीडियो में हम लोगों ने अल्ट्राटेक रूम और गेमिंग सर्वर रूम की मदद से सीखा था कि कैसे यूजर्स के जो ग्रुप है उनका फ़ायदा उठा के Privilege Escalation करा जा सकता है। इस वीडियो में हम लोग लिनक्स प्रिवेस्क रूम का यूज़ लेने वाले हैं। अब लिनक्स Privilege Escalation के लिए ट्राईहैकमी पे तीन या चार रूम है, ध्यान से आपको इसी वाले पे आ जाना है। इसका नाम ध्यान से देख लो, इसकी इमेज ध्यान से देख लो। एक बार आप इस रूम पे आ जाओ, आप लोगों को टास्क वन को ओपन कर लेना है। उसके बाद आप लोगों को स्टार्ट मशीन पे क्लिक करके अपनी मशीन को स्टार्ट कर लेना है। एक बार जब आपको आईपी एड्रेस मिल जाएगी, उसके भी आपको एक दो मिनट बाद तक आपको वेट करना पड़ेगा, तब आपकी मशीन स्टार्ट होगी। क्योंकि इस मशीन पे काफ़ी सारी सर्विसेज रन कर रही है तो इसका बूटअप टाइम थोड़ा सा स्लो है। वेट करने के बाद आप लोगों को नीचे आ जाना और यहाँ पे आपको एसएसएच का कमांड मिल जाएगा, इसको कॉपी पेस्ट करके इससे कनेक्ट हो जाते हैं मशीन से। और याद रखना होस्ट की एल्गोरिदम वाला ऑप्शन आपको देना पड़ेगा। तो जल्दी से इस मशीन से कनेक्ट हो जाते हैं पहले हम लोग। तो एसएसएच वाले कमांड को पेस्ट करेंगे, होस्ट की एल्गोरिदम वाले ऑप्शन को देंगे, एंटर मारेंगे, यस करेंगे, पासवर्ड थ्री टू वन लिखेंगे और यहाँ पे हम लोग कनेक्ट हो जाएंगे। अब कनेक्ट होने के बाद आज के अपने लिनक्स Privilege Escalation के टॉपिक के बारे में बात करते हैं, जो कि काफ़ी डिफरेंट है पिछले जितने भी आप लोगों ने पढ़े हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा वास्ट है, ठीक है, और ये फोकस करता है vulnerabilities पे। अभी तक आपने जितने भी पिछले करे हैं ना, वो सब मिसकॉन्फ़िगरेशन से ज़्यादातर, ठीक है, आपने गलती से कोई गलत पोर्ट ओपन कर दिया, आपने गलती से किसी को ज़्यादा Sudo के राइट्स दे दिए, आपने किसी को S U I D permission set कर दी, सारी मिसकॉन्फ़िगरेशन है, these are not vulnerabilities. Vulnerabilities क्या होती है कि एक प्रोडक्ट के एक स्पेसिफिक वर्जन में जब वल्नरेबिलिटी मिलती है वो अगले वर्जन में पैच हो जाती है। तो वल्नरेबिलिटी बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक होती है एक वर्जन पे। तो आज का हमारा टॉपिक यही रहने वाला है कि कैसे हम लोग वल्नरेबल सॉफ्टवेयर्स की मदद से भी Privilege Escalation कर सकते हैं। एक लिनक्स के अंदर बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स आप लोग इंस्टॉल कर सकते हो, बहुत सारे होते हैं, MySQL, Apache, Nginx, जो प्री इंस्टॉल आते हैं वो भी होते हैं। आपके पास पॉलीकिट होता है, आपके पास Sudo होता है, इन सब में आप देखते हो कि आए दिन vulnerabilities निकलती रहती है। इनकी मदद से भी Privilege Escalation possible है। आज इस वीडियो में हम ऐसे ही दो वल्नरेबल सॉफ्टवेयर्स की मदद से Privilege Escalation करेंगे। अब क्योंकि मैं वास्ट कवर करना चाहता था तो इनमें से एक जो है वो एक्सटर्नल टूल है जो आपको बाहर से इंस्टॉल करना पड़ता है, पहले से नहीं आता लिनक्स में। एक ऐसा है जो पहले से हर लिनक्स के अंदर आता है, एक ऐसा है जिसका एक्सप्लोइटेशन बहुत ही सिंपल है, और एक ऐसा है जिसका एक्सप्लोइटेशन थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, ताकि आपको समझ आए कि ये चीज़ें काम कैसे करती है। तो मैं आपको पूरा वास्ट आइडिया देना चाहता हूँ। अब ये वल्नरेबल सॉफ्टवेयर बहुत सारे हो सकते हैं, अनलिमिटेड हो सकते हैं, इसलिए मैं सब कवर नहीं कर सकता, लेकिन मैं आपको सिर्फ दिखाना चाहता हूँ ताकि आपको आइडिया मिल जाए कि कैसे आप इसका यूज लेके Privilege Escalation कर सकते हो। तो सबसे पहले बात आती है कि ऐसे सॉफ्टवेयर को ढूंढे कैसे।
अब ऐसे में जो यूजुअल होता है ना कि जो सबसे कॉमन सॉफ्टवेयर हैं जिनकी vulnerabilities आपको पता है, जो रिसेंट में निकली है, सबसे पहले आपको उनको देखना चाहिए, ठीक है। जैसे कॉमन सॉफ्टवेयर अभी 2021 में बहुत फेमस निकला था पॉनकिट, Sudo के अंदर मल्टीपल निकलते रहते हैं, या आपको पता है कि कोई MySQL की किसी स्पेसिफिक वर्जन में अभी कॉमनली निकली थी, आपको स्पेसिफिक उन सॉफ्टवेयर्स का चेक करना पड़ेगा। अब यहाँ पे ना जब तक आप या तो मैनुअल में बहुत ज़्यादा लिमिटेड हो, क्योंकि ऐसा कोई भी सॉफ्टवेयर हो सकता है, इतने सारे मार्केट में अवेलेबल सॉफ्टवेयर हैं, तो ऐसा यहाँ पे आप या तो मैनुअली सब एक एक को चेक कर सकते हो, या फिर ऐसे में मैं प्रमोट करता हूँ, ठीक है। अभी तक मैंने जितनी भी सिखाई सारी मैनुअल थी, ये भी एक्सप्लोरेशन वगैरह सब मैनुअल है, लेकिन इसको फाइंड करने के लिए ज़्यादा ईजी तरीका है कि अगर आप कोई ऑटोमेटेड एन्यूमरेशन स्क्रिप्ट का यूज़ लो, जैसे लिनपीज हो गया, लिन एन्यूम हो गया, उसमें क्या होगा, उसमें ज़्यादा ईजिली आपको पता चल जाता है, वर्जन्स वगैरह वो कॉमन सॉफ्टवेयर के आपको दिखा देते हैं, जिसका आप फायदा ले सकते हो। वरना अगर आप चाहते हो तो आप खुद भी जो कॉमन सॉफ्टवेयर है, जैसे Sudo हो गया, इसमें बहुत कॉमन है, Sudo को आप खुद से ही चेक कर सकते हो, क्योंकि भाई लिनपीस को इधर लाने में कितनी मेहनत है, पहले डाउनलोड करोगे, फिर python का सर्वर स्टार्ट करोगे, फिर इधर करोगे, फिर रन करोगे, उससे तो बढ़िया आपको लिखना है sudo dash capital V version दिख जाएगा, MySQL dash dash version, Apache dash dash version, इतना ईजी है। तो जो कॉमन सॉफ्टवेयर है उनके आप खुद ही चेक कर सकते हो। अगर आपको उनमें ना मिले फिर आप जाके स्क्रिप्ट्स वगैरह को यहाँ ला सकते हो, या फिर आप खुद होम फोल्डर वगैरह में घूम फिर के चेक कर सकते हो, कोई सॉफ्टवेयर वगैरह अगर इंस्टॉल्ड है जो कि एडिशनली बाहर से इंस्टॉल करा गया, ऑप्ट फोल्डर में चेक करो, उनके वर्जन अगर आप चेक करना चाहते हो तो कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग जिनको टारगेट करने वाले सीधा उन पे आते हैं। तो इस मशीन के अंदर हम लोग सबसे पहले टारगेट करने वाले MySQL को, ठीक है, MySQL dash dash version, enter मारते हैं और ये हमारे को इसका वर्जन बताएगा MySQL, और इसका जो वर्जन है वो ये है, काफी लोग ये समझ लेते हैं 14.14, ये भी है, बट आप सीधा ये 5.1.73 इससे समझ जाओगे कि इसका वर्जन क्या है, 5.1.73 MySQL का वर्जन है। अब हमारे को क्या काम करना है, बहुत सिंपल है, आप या तो सर्च एक्सप्लॉइट कर सकते हो या सीधा गूगल पे जा सकते हो। आप ज़्यादा अच्छा, काफ़ी लोग पूछते हैं कि भाई ऐसे में क्या रहता है जब हम लोग सर्च एक्सप्लॉइट करें सबसे पहले या फिर हम गूगल पे जाके करें, क्या ज़्यादा अच्छा रहता है दोनों में से। देखो इसमें मेरा आंसर ना मिक्स मैच रहता है, दोनों ही अपने आप में एडवांटेज देते हैं अलग अलग। जो सर्च एक्सप्लॉइट है ना बहुत सिंपल है, तो गूगल में क्या है, गूगल में आपको लिंक्स ओपन करने पड़ेंगे, उनको कोड को देखना पड़ेगा, वो वर्जन को चेक करना पड़ेगा, आप में काम करेंगे या नहीं करेंगे। तो सर्च एक्सप्लॉइट में आप ये काम फास्ट कर सकते हो, लिखो सर्च एक्सप्लॉइट वर्जन 5.1.73 और डायरेक्ट MySQL लिख दो और चेक कर लो। अगर उसमें कुछ ना मिले तो सीधा आप गूगल पे चले जाओ। मैं हमेशा प्रेफर करता हूँ अपनी अप्रोच में कि पहले जो छोटी चीज़ें ना जो एक इंस्टेंटली निपट जाएंगे पहले उन्हें निपटा लो, बड़ी चीज़ों को लो एंड में छोड़ दो। तो सिमिलरली पहले सर्च एक्सप्लॉइट कर लो, सर्च एक्सप्लॉइट में जो चार पांच एक्सप्लॉइट आएंगे उनमें से एक ही आपको लगेगा काम का है भी या नहीं है, अगर लग रहा है उसे रन करके देख लो।
वो काम ना करे तो फिर सीधा गूगल पे जाओ। गूगल पे जाने का एडवांटेज ये है कि गूगल आपको रैंक करके देगा। तो ये रूम ज़रूरी नहीं है सिर्फ़ आप ही सॉल्व कर रहे हो। इससे पहले हज़ारों लोगों ने सॉल्व करा होगा तो जो इसका एक्सपर्ट होगा ऑटोमेटिकली आपको टॉप पे मिल जाएगा। तो वो टॉप पे मिला, उसी को रन करोगे, आपका काम हो जाएगा मोस्ट प्रोबेबली ठीक है? तो हम लोग यहाँ पे क्या काम करेंगे, सीधा गूगल पे ही मैं जाऊँगा सबसे पहले आप लोगों को दिखाने के लिए। तो इसका वर्जन जो है ना वो कॉपी कर लेते हैं यहाँ पे। अब मैं आ गया हूँ गूगल पे। अब याद है ना स्पेसिफिकली मैं गूगल बोल रहा हूँ, यहाँ बिंग पे मत चले जाना कुछ, क्योंकि ये सर्च इंजन की पावर होती है। भाई, जो सर्च इंजन बेस्ट है वो बेस्ट रिज़ल्ट दिखाता है और गूगल इससे ऊपर तो कोई है ही नहीं सर्च इंजन में। तो गूगल के जो रिजल्ट हैं उनको कोई बीट नहीं कर सकता तो गूगल पे ही आना है और यहाँ पे आपको लिखना है MySQL ये पेश करेंगे वर्जन को। और यहाँ पे हम इसका एक्सप्लॉइट ढूंढ रहे हैं तो सीधा एक्सप्लॉइट लिखेंगे। एंटर मारेंगे और यहाँ पे काफ़ी सारे आएँगे ऑथेंटिकेशन बाईपास वगैरह। मैं इस एक स्पेसिफिक में इंटरेस्टेड हूँ जो मुझे पता है काम करता है। तो जब भी मैं देखता हूँ ना कि MySQL का फोर पॉइंट समथिंग वर्जन है या फाइव पॉइंट समथिंग वर्जन है, जैसे यहाँ पे फाइव पॉइंट समथिंग है फोर पॉइंट सिर्फ़ फोर या फाइव में दोनों में से कोई वर्जन मिलता है तो मैं एक एक्सप्लॉइट को हमेशा चेक करता हूँ जो कि लोकल Privilege Escalation का है। अब जैसे यहाँ ऑथेंटिकेशन बाईपास वगैरह है ये आपका काम करेगा रिमोट एक्सप्लॉइट है बट ये Privilege Escalation के एक्सप्लॉइट नहीं होते, ये आपको इनिशियल एक्सेस के लिए होते हैं, क्योंकि यहाँ लिखा है रिमोट एक्सप्लॉइट तो ये कहीं पे दूर सर्वर रन कर रहा है, उसे कनेक्ट करके आप उसका शेल ले सकते हो, लेकिन मेरे को चाहिए Privilege Escalation का। तो उसके लिए अगर वो यहाँ नहीं दिखेगा तो आप उसका नाम भी लिख सकते हो, ठीक है। जैसे यहाँ पे दिखाया नहीं तो आप क्या काम कर सकते हो, सीधा यहाँ 73 को हटा के देख सकते हो, ऐसे भी कई बार आ जाता है, क्योंकि शायद 73 बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक हो रहा है, वो नहीं दिखा पा रहा है, खाली आप फाइव में देख सकते हो। ठीक है तो ये अभी भी नहीं दिखा रहा तो मेरे को अब लिखना ही पड़ेगा कि यू डी एफ़ लिखूँगा मैं, ठीक है यू डी एफ़ अब आ गया यहाँ पे MySQL U D F exploitation इसको ओपन करेंगे। अभी क्यों नहीं दिखा रहा था, मैं इसका रीजन बताता हूँ आपको। ये पीडीएफ कहाँ से खुल गई? ये वाला है शायद। अब ये एक्सप्लॉइट खुलने के बाद ना ये क्यों नहीं दिखा रहा था, देखो यहाँ पे क्या लिखा है MySQL का 4.x और 5.0 ही सिर्फ़ काम करता है, इसलिए हमारे वाले पे नहीं दिखा रहा, हमारा 5.1 वर्जन था, इसलिए हमारे को ये रिकमेंड नहीं कर रहा था, इसलिए गूगल बढ़िया है। गूगल आपके वर्जन के साथ से स्पेसिफिक एक्सप्लॉइट दिखाता है कि भैया इसमें जितना लिखा है वो उसको पढ़ के आपको दिखाता है रिजल्ट, तो ये बहुत बढ़िया बात है गूगल की, इसलिए वो हमारे में दिखा नहीं रहा था। इसमें भी ऐसा लिखा है 5.0 बट ये फिर भी काम करता है, इसलिए मैंने बोला था कि 4 पॉइंट समथिंग कोई भी वर्जन हो, 5 पॉइंट समथिंग कोई भी, आप एक बार ट्रायल जरूर करो इसको, ठीक है। तो हम आते हैं यहाँ पे क्या है, आपको ये एक्सप्लॉइट दिया गया। अब इसे एक्सप्लॉइट बहुत सिंपल है, इसको फॉलो करना। मैं आपको जैसे जैसे एक्सप्लॉइट दिखाऊँगा, इस एक्सप्लॉइट में मेहनत लगेगी, ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स वाला है। इसके बाद हम एक इजी वाला करेंगे, वो बिल्कुल छोटा, मतलब उसमें चार पाँच कैरेक्टर लिखोगे उससे Privilege Escalation हो जाता है, वो इतना सिंपल है, ठीक है। तो ये वाला थोड़ा सा एक्सप्लॉइट जो है कॉम्प्लेक्स है, इसलिए मैं जान के आपको दिखा रहा हूँ। तो इसमें क्या से होता है, इस धीरे धीरे जैसे जैसे ये फॉलो करेंगे मैं आपको समझाता जाऊँगा इसमें है क्या। तो सबसे पहले यहाँ पे इन्होंने हमारे को ना पूरे स्टेप्स दिए हैं, आपको करना क्या है, क्या करना है, ये सब यहाँ पे एक एक करके कमांड इन्होंने दिए। ये कमांड भी आपको कॉपी पेस्ट करते जाना और आपका काम हो जाएगा। थोड़ा सा उसमें अकल लगानी पड़ती है, जैसे कहते हैं कि नकल के साथ अकल की जरूरत है, वैसे यहाँ पे आपको बीच बीच में अकल लगानी पड़ती है इसमें, वो आपका यहाँ पे मेन ध्यान रखना है। और यहाँ पे सी का कोड दिया है, सी का कोड भी आपको चाहिए होगा। तो आप सबसे पहले क्या काम करो, सी के कोड को डाउनलोड कर लेते हैं। तो डाउनलोड पे क्लिक कर लूंगा, ये डाउनलोड हो गया। अब मैं अपने सिस्टम पे आ गया हूँ, तो मैं क्या काम करूंगा, मूव डाउनलोड से वो जो वन फाइव वाला है ना, उसको मूव करके यहाँ ले आएँगे, उसका नाम मैं रख दूँगा एक्सप्लॉइट डॉट सी ये इसका नाम हम रख देंगे। उसका python का एक सर्वर स्टार्ट करेंगे Python three dash M H T T P dot server eighty enter मारेंगे। टारगेट सिस्टम के ऊपर चलते हैं। अब यहाँ आने के बाद मैं लिखूँगा W get H T T P I P देंगे, मेरी I P दूँगा मैं अपनी एक्सप्लॉइट डॉट सी एंटर मारेंगे और यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या काम करेंगे, वहाँ से कमांड्स को लाएँगे और यहाँ पे पेस्ट करेंगे। अब मैं आपको साथ साथ ही समझाने की कोशिश भी करता जाऊँगा। तो ये यूजर डिफाइंड फंक्शन ही बता रहा है ये क्या है, यानी कि आप MySQL में क्या काम कर सकते हो, अपने खुद के फंक्शंस को डिफाइन कर सकते हो, खुद के फंक्शंस बना सकते हो। फंक्शन जैसे प्रोग्रामिंग में फंक्शन होते हैं, तो इसमें आप एक फंक्शन बना सकते हो, मेरा ये कोड रन करके दो, मेरा ये कमांड रन करके दो। आपने इसको एक बना के दिया फंक्शन कि भैया ये कमांड रन करके दो, ये उस कमांड को रन करके आपको देगा, और वो कमांड किसकी तरीके से रन करेगा, रूट की तरीके से। यही यहाँ पे एक्सप्लॉइट था इसके अंदर कि भैया अगर कोई भी जना रूट यूजर की तरीके से MySQL में लॉगिन करवाना है, रूट बनने की जरूरत नहीं है, MySQL के अंदर भी डिफरेंट डिफरेंट यूजर्स होते हैं, तो अगर MySQL में कोई रूट यूजर के नाम से लॉगिन कर पाता है और फिर वो अपने उसमें क्या काम कर सकता है, अपने खुद के फंक्शंस बना सकता है, और वो फंक्शंस जो है रूट की तरीके से एग्जीक्यूट करते हैं, जिसकी मदद से हम क्या कर पाते हैं, रूट के लेवल से कमांड्स को रन कर पाते हैं, ठीक है। Who am आई लिखूंगा तो रूट दिखेगा मुझे, तो वो कैसे करते हैं देखते जाएंगे, यहाँ पे समझाऊंगा। तो सबसे पहले आपको इस कोड को कंपाइल कर लेना है, इसको कॉपी कर लेंगे यहाँ से। पहला कमांड ये रहा, कमांड्स लिखे हैं, इनको फॉलो करते जाना है आपको। वापस टारगेट सिस्टम पे आऊंगा, इसको पेस्ट करूंगा। अब इसके साथ मैं एक एडिशनल ऑप्शन दूंगा एफ पी आई सी। ये ऑप्शन मैंने इसलिए दिया, आगे चल के वरना एरर आएगा, ठीक है। तो ये एफ पी आई सी देना बहुत जरूरी है, इंपॉर्टेंट है, इसलिए यहाँ पे आप दे रहे हो, क्योंकि जो हम इसको शेयर्ड लाइब्रेरी बनाएंगे और उसमें पी आई सी होना बहुत जरूरी है, पोजीशन इंडिपेंडेंट कोड। तो ये अभी देना है वरना एरर आएगा बाद में। और फिर मैं आपको वापस यहाँ लेके आऊँ फर्स्ट स्टेप पे कि भैया वो एरर आया था ना, उसको सॉल्व करने के लिए वापस चलते हैं फर्स्ट स्टेप पे, तो आप वो टाइम वेस्ट कर रहा है, इसलिए मैं पहले ही बता रहा हूँ कि अगर आपको एरर से बचना है तो इसमें देना पड़ेगा। पहले ऐसा नहीं होता था जीसीसी में, लेकिन अब कंपलसरी है कि आपको पीआईसी ऑप्शन देना पड़ता है शेयर्ड लाइब्रेरीज के लिए। एंटर मारते हैं, और मैंने यहाँ पे गलती कर दी है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका जो मेरा नाम था ना वो एक्सप्लॉइट डॉट सी रखना था मेरे को, एक्सप्लॉइट डॉट सी, ठीक है। या मैं क्या काम करता हूँ, बल्कि एक्सप्लॉइट डॉट सी की जगह अपने वाले का नाम यही रख लेता हूँ, क्योंकि वरना आगे ना बार बार मेरे को चेंज करना पड़ेगा, exploit dot C exploit dot C, तो एक ही बार कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या काम करूँगा, move exploit dot C to this, ठीक है। अब जीसीसी को दोबारा रन करते हैं, और अब मैंने एक्सप्लॉइट डॉट सी कर दिया था। अब जीसीसी को दोबारा रन करते हैं, एंटर मारते हैं, और ये कंपाइल हो गया। अब अपने नेक्स्ट कमांड को कॉपी कर लेते हैं, यहाँ से ये कॉपी कर लिया, वापस चलते हैं, यहाँ पेस्ट करेंगे, एंटर मारेंगे, और ये भी रन हो गया। अगर आपने पिछले स्टेप में Dash F P I C नहीं जोड़ा होता तो इस स्टेप पे आपको एरर आता कि भैया हम एस ओ फ़ाइल जो शेयर्ड लाइब्रेरी है वो नहीं बना सकते, क्योंकि क्या है यहाँ पे ये जो है पोजीशन इंडिपेंडेंट कोड नहीं है। अब उसके बाद हमारे को लॉगिन करना है MySQL में, तो उसके अगला कमांड में कॉपी कर लेता हूँ, लॉगिन मैं खुद कर लूंगा। अब जो रूट का पासवर्ड ढूंढना है वो आपको खुद करना होता है Privilege Escalation में इतना पार्ट। वैसे यूजुअली वो कॉन्फ़िग फाइल के अंदर आपको मिल जाता है ईजिली। कोई भी जब आप इनिशियल एक्सेस देते हो ना किसी भी सिस्टम पे, तो उसकी जो वेबसाइट रन कर रही होगी उस पर उसकी एक कॉन्फ़िग फाइल होती है, कॉन्फ़िग डॉट पी एच पी या कुछ भी config dot T X T, config dot I N C, ऐसी कोई भी फाइल होगी और उसके अंदर MySQL के क्रेडेंशियल्स आपको लिखे मिल जाएंगे और उसको आप यहाँ पे फायदे में ले सकते हो। तो यहाँ पे हम करेंगे MySQL डैश यू, अपना यूजर देंगे रूट, डैश पी देंगे डेटाबेस के लिए, एंटर मारेंगे। अब ये पासवर्ड मांगेगा, पासवर्ड यहाँ पे रूट का कुछ नहीं है, ब्लैंक है, एंटर मारेंगे और आप रूट की तरीके से लॉगिन हो जाओ। रूट यूजर नहीं हो, MySQL में रूट यूजर के तरीके से लॉगिन हो जाओ। एक बार लॉगिन हो गए, आपको यहाँ पे कमांड कॉपी पेस्ट मारने हैं। तो use MySQL, MySQL database को यूज करेंगे। आ गए डेटाबेस हमारा MySQL set हो गया। उसके बाद यहाँ पे एक टेबल बनाने वाले हैं, हम कॉपी करेंगे इसको और यहाँ पे अपना कमांड पेस्ट करेंगे। इसने क्या काम करा, एक फू करके टेबल बना दिया यहाँ पे, ठीक है, फू नाम का एक टेबल बनाया डेटाबेस के अंदर। नेक्स्ट कमांड को कॉपी करेंगे यहाँ से, इसको पेस्ट करेंगे यहाँ पे, ठीक है। अब पेस्ट करने के बाद क्या काम कर रहे हैं, जो फू टेबल बनाया उसके अंदर लोड कर रहे हैं हम, किसको लोड कर रहे हैं, जो हमने यहाँ पे शेयर्ड लाइब्रेरी बनाई है, ठीक है। इस शेयर्ड लाइब्रेरी में है क्या वो भी मैं आपको अभी बताऊंगा, ठीक है। तो ये शेयर्ड लाइब्रेरी अब यहाँ पे लोड हो रही है, MySQL के अंदर इसको लोड कर रहे हैं। अब यहाँ पे बस एक चीज याद रखना, ये जो पाथ है ये आपको अपने हिसाब से रखना पड़ेगा। यहाँ पे हमारे यूजर का नाम क्या है, इसीलिए मैंने बोला था यहाँ पे पार्ट आता है नकल के लिए अकल चाहिए, ठीक है। काफी लोग मेरे पे ऐसे आए हैं, मैं सही बता रहा हूँ आपको, जो इस टाइप के एक्सप्लॉइट्स ट्राई कर रहे होते हैं और मेरे को कमेंट में लिखते हैं कि भाई मेरा एक्सप्लॉइट काम नहीं कर रहा है और ये इसका लिंक है। और जब मैं वहाँ जाके देखता हूँ तो भाई वो एग्जैक्ट कॉपी पेस्ट मार रहे हैं, वो ये अपने यूजर का नाम तक नहीं बदलते। तो इतना तो करो, इतना समझो कि वो पाथ दे रहा है, जो पाथ है उसमें अपने यूजर का नाम लिखना है जो आपके सिस्टम पे इन्वायरमेंट पे है। एंटर मारते हैं और यहाँ पे वन रो इफेक्टेड यानी कि सही से काम कर गया। अभी जो हमने शेयर्ड लाइब्रेरी यानी कि जो कोड लोड करा है सी का, अगर वो कोड देखोगे तो वो कुछ नहीं है, उसके अंदर हम एक फंक्शन को लोड कर रहे हैं, ठीक है। मैंने बताया आप अपने फंक्शंस डिफाइन कर सकते हो, हमने एक फंक्शन लोड करा है do system. Do system function क्या काम करता है, इस सिस्टम में जो भी आप इसको आर्ग्यूमेंट यानी कि जो भी आप इसे कमांड दोगे उसको एग्जीक्यूट करता है, बस इतना। हमने एक फंक्शन ऐड कर दिया MySQL के अंदर। MySQL के अंदर बाय डिफॉल्ट ऐसा कोई फंक्शन नहीं आता जिससे आप कमांड्स एग्जीक्यूट कर पाओ, लेकिन अब हमने क्योंकि हम अपने खुद के फंक्शंस डाल सकते हैं MySQL के अंदर, तो हमने एक ऐसा फंक्शन डाल दिया जिसकी मदद से हम कमांड्स को एग्जीक्यूट कर पाएंगे सिस्टम के अंदर। वो फंक्शन हमने खुद से डाल दिया, ये हमने यहाँ पे लोड करना था, बेसिकली ये काम कर देते हैं। अब हम इस कमांड को कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा सा और दिमाग लगाना पड़ेगा आपको। अब ये जो पिछली क्वेरी आप लोगों ने चलाई थी इसमें हमने क्या काम करा था, ये जो फाइल का कंटेंट था ना, जितना भी कोड था इसका पूरा एसओ फाइल का जो शेयर्ड लाइब्रेरी का कोड था वो हमने फूड टेबल के अंदर डाल दिया था, यानी कि हमने MySQL के अंदर इंपोर्ट करा था डेटा को, ठीक है। अभी हमने सिर्फ एक MySQL के नॉर्मल टेबल के अंदर रखा है, इसको आप अभी एग्जीक्यूट नहीं कर सकते, खाली टेबल के अंदर लोड करा है। टेबल के अंदर जैसे हम कुछ भी एबीसीडी डाल सकते हैं वैसे हमने कोड को लोड कर दिया।
अब हमारे को इस कोड को क्या काम करना पड़ेगा, एक MySQL के प्लगइन के अंदर लिखना पड़ेगा। यानी कि हम बोलेंगे कि ये जो कोड है ना, ये एक्चुअली में तेरा एक प्लगइन है, इस प्लगइन को रन कर, जैसे एक्सटेंशन होते हैं, क्योंकि हम एक टेबल के अंदर के कंटेंट को रन नहीं कर सकते एज अ कोड, ठीक है, लेकिन हम इसको एक प्लगइन बना सकते हैं और प्लगइन रन हो सकता है। तो अब मैं क्या काम करूंगा, सबसे पहले ना मेरे को ये पता लगाना पड़ेगा कि भाई MySQL के जो प्लगइन्स है वो कौन से फोल्डर में रखे गए हैं। तो उसके लिए कमांड होगा select at at plugin underscore dir, enter मारेंगे तो ये मेरे को बताएगा कि भाई जो MySQL है उसकी प्लगइन की डायरेक्टरी क्या है। ये वाली डायरेक्टरी के अंदर हम इसे बोलेंगे कि भाई ये जो है ना कोड, इसको एक प्लगइन के अंदर रख दे और वो प्लगइन को यहाँ पे स्टोर कर दे। तो उसके लिए कोड क्या होगा, जब हमने हमने कॉपी करा है वो यहाँ पे होगा ये सेलेक्ट करो स्टार, यानी कि सब कुछ सेलेक्ट करो, फू के अंदर टेबल के अंदर ये कोड था तो इसको सेलेक्ट करके और डंप कर दो कहाँ पे, प्लगइन के अंदर, और वो प्लगइन इस वाले फोल्डर के अंदर हमारे को देना है। तो यहाँ पे ना ये जो पाथ है इसको बदलेंगे। तो अब समझ रहे हो मैं बोल रहा था थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है ये, तो इसलिए मैंने बोला था थोड़ा सा पार्ट कॉम्प्लेक्स है। एंटर मारेंगे, वन रो अफेक्टेड, ये काम कर गया। यही अगर मैं जो उसने दिया था वो कॉपी पेस्ट मार देता तो यहाँ एरर आता और काफी लोगों को समझ नहीं आता भाई एरर है क्या, बट यहाँ पे आपको समझना पड़ेगा ये पूरा चल क्या रहा है यहाँ पे मेथोडोलॉजी, ये एक्चुअली में डंप कर रहे हैं, हम इसको एक प्लगइन बना रहे हैं, उसके लिए आपको प्लगइन डिर पता होना चाहिए डायरेक्टरी क्या है, और फिर वो यहाँ पे आपको लिखनी है। अब ये काम हो गया, अब हमारा प्लगइन रेडी है। अब हम इसके अंदर के जो फंक्शंस हैं उनको रन कर सकते हैं। तो नेक्स्ट को कॉपी करेंगे यहाँ से। अब हमने अपनी पूरी प्लगइन यहाँ डाल दी थी। अब हम बता रहे हैं कि भैया जो ये हमारी है ना प्लगइन, इसके अंदर do system function को यहाँ पे हम बता रहे हैं कि वो क्या रिटर्न करता है, क्या है, वो सब यहाँ पे हम बता रहे हैं। तो ये सब सेट हो गया, यानी कि जो do system function था वो लोड हो चुका है MySQL में। पहले प्लगइन लोड करा, अब हमने उसका फंक्शन लोड कर दिया MySQL के अंदर। अब वापस आएंगे, अब ये वाला कमांड मैं नहीं रन कर रहा हूँ, ये कमांड दिया गया है इसलिए दिखाने के लिए कि भैया तुम्हारा जो do system है वो अब लोड हो चुका है, तुम उसको यूज कर सकते हो दिखाने के लिए। लेकिन मेरे को पता है वो लोड हो गया, तो मैं सीधा जाऊंगा नीचे वाले पे, सेलेक्ट do system और कोई भी कमांड को आप रन कर सकते हो। अब मैं दिखाता हूँ आपको मैजिक। तो आप देखोगे हमने एक फंक्शन यहाँ पे बना दिया, तो मैं लिखूंगा सेलेक्ट do underscore system, ठीक है, और ये हमने फंक्शन खुद लिखा था अभी, जो हमने कोड यहाँ पे कंपाइल करके पूरा ये दिया इस फाइल के अंदर, और इसके अंदर आप कोई भी कमांड को दे सकते हो आईडी, एंटर, और वो कमांड एग्जीक्यूट होगा। आप कहोगे यार ये तो दिख, इसका आउटपुट लेकिन आपको दिखेगा नहीं, ये याद रखना, सिर्फ कमांड रन कर सकते हो, उसका आउटपुट नहीं। तो इससे Privilege Escalation, आप पे कमांड इंजेक्शन है बट ब्लाइंड, तो आप कैसे कर सकते हो। अब यहीं पे दिमाग लगाना है कि Privilege Escalation किस कमांड से हो सकता है, कोई भी कमांड ऐसा जिससे आप Privilege Escalation कर पाओ। तो मैं यहाँ पे एक कमांड दूंगा, उससे मेरा काम हो जाएगा, ठीक है। वो वहाँ पे नहीं दिया है उन्होंने, पता नहीं क्या तरीके से दिया है, मैंने ध्यान नहीं दिया आपका, बट यहाँ पे जो तरीका बता रहा हूँ इससे आपका काम हो जाएगा। तो हम क्या काम करेंगे, सीपी करेंगे, कॉपी बिन बैश को कॉपी कर लो, कहाँ पे, टेम्प बैश के अंदर, टेम्प के अंदर एक बैश नाम की फाइल बना के रख दो, ठीक है। और फिर अभी सारे कमांड रूट की तरीके से रन कर रहे हैं, तो मैं इसे बोलूंगा सी एच मोड, इसमें परमिशन डाल दो प्लस एक्स और एस की, यानी कि ये जो फाइल है ना इसमें हम एस यू आई डी डलवा देंगे, और एस यू आई डी डल गई तो रूट बन जाएंगे। तो अब मैं यहाँ पे बोल दूंगा टेम्प बैश के अंदर S U I D set कर दो रूट के तरीके से, बैश ये हो गया हमारा, एंटर मारेंगे एंड हमारा कमांड जो है वो एग्जीक्यूट हो चुका है, ठीक है। अब मैं क्या काम करूँगा, इसको एग्जिट कर देंगे, इसका काम खत्म। अब हम जाएंगे सी डी टैब पे, आप देखोगे तो L S dash L A करते हैं। Now you have a bash named file over here जिसपे S U I D set है और किसने करी है, ओनर कौन है, रूट। तो यानी कि अब मैं इसको अगर रन करूंगा बैश, और बैश के अंदर एक प्रोटेक्शन होती है तो वो आपको डिसेबल करनी पड़ेगी डैश पी के साथ, एंटर मारेंगे and now you are E U I D, आप देखोगे तो रूट हो गए हो आप, समझ गए। तो अब आप सीधा फॉरवर्ड स्लैश रूट जाके अपना काम कर सकते। तो ऐसे हम कर सकते हैं एक Vulnerable Software। ये वनरेबल था MySQL, उसकी मदद से आपने Privilege Escalation कैसे करा ये देखा। थोड़ा सा ये वाला कॉम्प्लेक्स था। अब मैं आपको एक इजी वाला भी दिखाऊंगा, ठीक है। मैं आपको सिर्फ ऐसे डराऊंगा नहीं, आपको लगेगा वरना कि यार ये Vulnerable Software वाला टॉपिक तो बड़ा कॉम्प्लेक्स है, कैसे करेंगे। मैं आपको ईजी वाला भी दिखाता हूँ साथ साथ, वो बहुत ही ईजी है, मतलब उससे ईजी Privilege Escalation करा ही नहीं होगा अभी तक आपने, इतना ईजी है। तो मैं हूँ ट्राईहैकमी के Sudo सिक्योरिटी बाईपास रूम के अंदर। अब आप इसके नाम से ही समझ रहे हो, यहाँ पे जो Privilege Escalation हम करने वाले हैं इसमें, इसमें हम Sudo की मदद से करने वाले हैं, ठीक है। अब यहाँ पे मेरे को आईपी मिल गई है। आप लोगों को जब आईपी मिल जाए, आप लोगों को सेकंड टास्क में जाना है, ठीक है। फर्स्ट से स्टार्ट कर लो पहले मशीन को। सेकंड टास्क में सबसे नीचे आपको क्रेडेंशियल्स वगैरह मिल जाएंगे, यूजर नेम और पासवर्ड दोनों ट्राई मी, सो कॉपी कर लेंगे, ठीक है। वापस चलते हैं अपने सिस्टम पे, एसएसएच वाला कमांड यहाँ पे पेस्ट करेंगे, येस करेंगे और पासवर्ड में हम ट्राईहैकमी ही दे देंगे। अब शेल मिलने के बाद सबसे पहले आपको पता है कि Vulnerable Software Sudo है, तो उसका वर्जन पता लगाना है। Sudo के लिए हम डैश कैपिटल वी का यूज करते हैं वर्जन पता लगाने के लिए, ठीक है। तो Sudo का वर्जन है 1.8.21 P2 version है। अब Sudo का जो वर्जन है ये वनरेबल है, हम लोगों को पता ही, क्योंकि रूम ही उसके ऊपर बेस है, तो मैं गूगल जाके नहीं करूंगा, आप गूगल करोगे पहला ही मिल जाएगा, बिल्कुल सिंपल है। ये 2019 की एक vulnerability जो कि एप्पल के एक रिसर्चर ने निकाली थी और बहुत ही सिंपल और बहुत मजेदार है, मैं आपको दिखाता हूँ। पर इसके लिए एक कंडीशन है। सबसे पहले आपको क्या काम करना है, Sudo डैश एल, ठीक है, यहाँ पे आते हैं। अब देखो, अब यहाँ पे ये क्या कह रहा है, अगर आप इसको पढ़ोगे तो बहुत सिंपल है और बहुत अच्छा है। ये हमारे को कह रहा है कि आप किसी भी यूजर की तरीके से, ऑल यूजर्स, ठीक है, किसी भी यूजर की तरीके से विदाउट पासवर्ड किसी भी यूजर का बैश शेल ले सकते हो, यानी कि आप किसी भी यूजर में जा सकते हो, उसका शेल ले सकते हो, उसकी तरीके से कमांड रन कर सकते हो। तो फिर भाई इसमें Privilege Escalation रहा कहाँ, कोई भी कर लेगा ना, तो सीधा आपको लिखना है Sudo बिन बैश और आपको मिल जाएगा। बट यहाँ पे आता है ये वाली चीज है, ये जो पार्ट है ये क्या कह रही है समझते हैं, बिल्कुल सही है, आप किसी भी यूजर के तरीके से ले सकते हो किसी भी, लेकिन ये कह रही रूट के अलावा आप रूट नहीं बन सकते, आप सब कुछ बन सकते हो बस रूट नहीं बन सकते, ठीक है। तो ये लिखा है not equals to root. So आप किसी भी यूजर की तरीके से, इसमें काली यूजर या कोई और यूजर होगा, टीसी यूजर होगा, तो उसकी मदद से विदाउट पासवर्ड आप उसका शेल ले सकते हो, बस आप रूट का नहीं ले सकते। अब ये बड़ी दिक्कत है। तो यहाँ पे आती है Sudo की वाली vulnerability. इसमें क्या था कि अगर कहीं पे भी ऐसा मेंशन था ना not root, ठीक है, तो वो आपकी यूजर आईडी चेक कर रहा था कि भाई ये जो यूजर आईडी है क्या वो जीरो के अलावा अगर कुछ भी है, जीरो के अलावा कुछ भी है, तो वो क्या काम कर रहा था, उसको अलाउ कर रहा था। तो ठीक है, आप उसकी तरीके से शेल ले लो और रन करो। तो इसमें यूजुअली कैसे रहता है, डैश you hash और यहाँ पे आप यूजर आईडी दे देते वन टू थ्री फोर कुछ भी दे देते, वो सब कुछ काम करता।
बट यहाँ पे क्या हुआ, अगर हम माइनस वन जब दे रहे हैं ना यहाँ पे माइनस वन, तो क्या हो रहा है कि अब माइनस वन क्या जीरो है? माइनस वन जीरो तो नहीं है, तो इसका मतलब ये वाली तो पास हो गई। ये वाला जो चेक था कि भाई जो यूजर आईडी डाली है वो रूट की नहीं होनी चाहिए, तो रूट की होती है जीरो, तो ये तो बाईपास हो गई। लेकिन आगे चल के उन्होंने कोड में कुछ ऐसा कर रखा था कि ये माइनस वन जो था ना वो जीरो में कन्वर्ट हो रहा था अपने आप ही, और जब वो ये वाले सिक्योरिटी चेक को पास कर लिया और ये जीरो में कन्वर्ट हो गया बाद में चल के, तो जीरो यूआईडी रूट की होती थी और रूट का शेल मिल रहा था। ये माइनस टू के साथ, माइनस थ्री के साथ, किसी के साथ नहीं हो रहा था, खाली माइनस वन। माइनस वन जो है वो इसको बाईपास कर पा रहा था क्योंकि ये जीरो नहीं है, और आगे चल के वो जीरो में कन्वर्ट हो रहा था, जिसके कारण क्या हुआ कि वो रूट का शेल दे रहा था। तो अगर मैं यहाँ पे लिखूँ ना आईडी, तो अब तुम देखोगे तो ये मेरे से पासवर्ड मांग रहा है, मैंने गलती कर दी, आईडी में नहीं दे सकता। वही कमांड आप रन कर सकते हो जो आपको अलाउड है, सॉरी, ठीक है। तो मैं यहाँ पे बिन बैश ही दे सकता हूँ और तो कुछ नहीं दे सकता, तो बिन बैश ही दे देते हैं। तो मेरे को किसका मिलेगा, रूट का मिल जाएगा, जबकि रूट की यू I D zero होती है, फिर भी मेरे को रूट का मिल जाएगा। कितना सिंपल था, खाली आपको इतना पार्ट डालना था। माइनस वन है इसका मेन पेलोड क्या है, कोई आपसे पूछे पेलोड क्या है, माइनस वन एक्चुअली इसका पेलोड है, दो कैरेक्टर का पेलोड, और आपका काम बूम हो गया। तो ये भी तरीका, ये भी एक Vulnerable Software था, ठीक है। Sudo जो लिनक्स में आता है ये Vulnerable Software था, इसका वर्जन वनरेबल था ये वाला, जिसकी मदद से आपने Privilege Escalation करा। तो ये भी सिंपल था, पिछले वाला थोड़ा कॉम्प्लेक्स था, थोड़ा अलग था, वो एक्सटर्नल सॉफ्टवेयर था, इंटरनल था। तो यही मेरे को आपको दिखाना था। एक और बहुत कॉमन है जिसे हम पॉन किट कहते हैं एक्सप्लॉइट को, और वो पॉलीकिट के अंदर मिला था, वो भी आप ट्राई कर सकते हो, उसके लिए भी ट्रैक में रूम है, वो भी आप देख सकते हो, वो भी बहुत कॉमन है। सो I hope so आपको ये वाला जो लिनक्स Privilege Escalation का वेक्टर है समझ आया हो, Vulnerable Software के थ्रू कैसे करते हैं, MySQL में यूजर डिफाइंड फंक्शंस होते क्या है, एक नॉर्मल कॉन्सेप्ट है, उससे Privilege Escalation कैसे करा जा सकता है वो आपने देखा। इसी टाइप के और इन्फॉर्मेटिव वीडियो इस चैनल पे चाहिए तो आप इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हो by heading over to P C E dot com forward slash support, और वहां जाके एक छोटी सी डोनेशन दे सकते हो। So please like the video, subscribe the channel. Thank you and good bye.